नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरीज में हम हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरलिपिडीमिया और PROTEINURIA से ग्रसित एक पेशेंट चंद्रेश्वर सिंह जी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो इन बीमारियों से काफ़ी लंबे समय से परेशान थे और उन्होंने कई जगह एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी लिया, लेकिन आराम न मिलने पर उन्होंने Dr. Arpit Chopra Jain से संपर्क किया और उनकी सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों को अपनाया और आज वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं। आइए मिलते हैं चंद्रेश्वर सिंह जी से और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों की मल्टीपल डिजीज पर जीत की एक और सक्सेस स्टोरी।
नमस्कार, मैं चंदेश्वर सिंह, निवासी मनभावन नगर, बंगाली चौराहा, उम्र छाछठ साल। मैं शुरू शुरू में हमें हमारी क्रिएट चेक कराया, क्रिएटिनिन पहले तो प्रोटीन जाने लगा, फोर प्लस हो गया। फिर हमने क्रिएटिनिन का टेस्ट कराया तो क्रिएटिनिन हमारा ज़्यादा आया। मैं इधर उधर दवाइयाँ कराता रहा। ये चार पाँच साल पहले की बात है। मैं जनरल टेस्ट करवाता रहता था तो हमको यूरिन में प्रोटीन गया चार पाँच साल पहले। फिर हमने क्रिएटिनिन टेस्ट करवाया तो हमारा क्रिएटिनिन लेवल बढ़ा हुआ मिला। मैंने इधर उधर दवाइयाँ करवाई लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। चार साल पहले हुआ था ऐसा, लगभग दो साल। तो फिर मैंने एडवर्टाइजमेंट देखा अर्पित सर का, फिर मैं इनसे संपर्क किया और इनकी दवाएं लेने लगा। तो हमारा जो प्रोटीन था वो फोर प्लस से ट्रेस, आज मौजूदा समय में ट्रेस है, मतलब नील हो गया लगभग। और क्रिएटिनिन भी हमारा नॉर्मल रेंज में आ गया है। इसी बीच जो है मेरा कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ कर एक हज़ार से, ट्राइग्लिसराइड जो है एक हज़ार से ऊपर हो गया था। टी एस एच बढ़ के पंद्रह से ऊपर हो गया था। मैं अर्पित सर से बताया मैंने, उन्होंने ट्रीटमेंट दिया और आज हम पूरी तरह से स्वस्थ हैं। हमारा टी एस एच स्तर भी नीचे आ गया है, कोलेस्ट्रॉल भी नॉर्मल हो गया है, क्रिएटिनिन भी नॉर्मल हो गया है। modern homeopathic के कारण ही आज हमारी ये सारी समस्याएं हल हुई हैं। मैंने कोई एलोपैथिक दवाइयाँ नहीं ली। इस बीच अर्पित सर ने जो है मतलब हमारी बहुत मदद करी और वो मिलनसार आदमी है। सबसे बड़ी बात यह है कि वो मतलब पेशेंट से मित्रवत बात करते हैं, कोई उनसे कोई हिचक नहीं रहने देते हैं और खुलकर बात करते हैं। मैं उनका आभारी हूँ। कई जगह इसका इलाज करवाया मैंने, अब किसी डॉक्टर का नाम लेना उचित नहीं होगा। एलोपैथिक दवाइयों से कोई फ़ायदा नहीं हुआ हमको। करीब एक महीने में ही उसके रिजल्ट्स आने शुरू हो गए थे modern homeopathy से, और आज हम पूरी तरह स्वस्थ हैं। और इन्होंने हमको दवाइयाँ, अक्सर मैं बाहर रहता हूँ इंदौर से, मुश्किल से दो तीन महीने यहाँ रहता हूँ। मैं जहाँ जहाँ भी रहा, मैं छः महीने अमेरिका रहता हूँ, वहाँ भी हमको दवाइयाँ उपलब्ध कराई। मैं और भी जहाँ भी बाहर रहा दो तीन महीने और बाहर रहता हूँ, दो तीन महीने इंदौर में रहता हूँ, हर जगह इन्होंने हमको दवाइयाँ उपलब्ध करवाई। कोरियर पे दवाइयाँ हमको मिल जाती थी और बहुत वही तो मिलनसार हैं और ये बात सुनते हैं, बात समझते हैं। इन दवाइयों में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बस पेशेंट को पेशेंस रखना पड़ेगा और उस पर विश्वास करना पड़ेगा। दवाइयाँ हानिकारक नहीं है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है इनका, इनकी दवाइयों से कोई परहेज नहीं। हम पूछते हैं इनसे क्या परहेज करें तो कोई परहेज नहीं। मॉडर्न होम्योपैथिक्स में कोई परहेज नहीं है, आप जो चाहो खाओ। हमने लगभग दो ढाई साल तक चली दवाइयाँ, ये सारी समस्याएं हल हो गई पूरी तरह से स्वस्थ। ये मॉडर्न होम्योपैथी की दवाइयाँ सस्ती हैं, एक्सपेंसिव नहीं है, हर आदमी के पहुँच के अंदर है। लोगों को यही देंगे कि मॉडर्न होम्योपैथिक पे आएँ, अगर किसी भी तरह की जटिल समस्या है और मॉडर्न होम्योपैथिक की दवाइयाँ लें, ये सुरक्षित हैं, असरकारक हैं और इसमें कोई परहेज भी नहीं है। तो हम लोगों को यही कहेंगे कि आप आएँ और यहाँ अपना ट्रीटमेंट लें और स्वस्थ हों। धन्यवाद, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे चंद्रेश्वर सिंह जी, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह वे इन सभी बीमारियों से काफ़ी लंबे समय से परेशान थे और उन्होंने कई जगह एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी लिया, लेकिन आराम न मिलने पर उन्होंने Dr. Arpit Chopra Jain से संपर्क किया और उनकी सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों को अपनाया और काफ़ी कम समय में उन्होंने इन बीमारियों को जड़ से खत्म कर जीत हासिल की और आज वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं। आइए अब मिलते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से, जिन्हें इस चिकित्सा पद्धति के आविष्कार के लिए लगातार दो बार एक्सीलेंस अवार्ड सहित कई अन्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों के हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरलिपिडीमिया और PROTEINURIA पर असर के बारे में।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज आपने कहानी सुनी मिस्टर सी एस सिंह साहब की, जो काफ़ी सारी बीमारियों से एक साथ जूझ रहे थे। सबसे पहले PROTEINURIA, जिसके कारण उन्हें nephrotic syndrome डायग्नोस हुआ, साथ में उन्हें हाइपोथायरॉयडिज्म की बीमारी डिटेक्ट हुई, साथ में उन्हें हाइपरलिपिडीमिया यानी Dyslipidaemia की बीमारी थी, जिसमें उनका Triglyceride लेवल काफ़ी बढ़ चुका था। तो दोस्तों, इस तरीके से कोई अगर पेशेंट हो जिसको एक साथ इतनी सारी बीमारियों ने अगर घेर रखा हो, तो निश्चित रूप से उनकी मनस्थिति हम समझ सकते हैं। और ऐसे ही patient mister C S Singh साहब, जो पाँच साल से इन सभी बीमारियों से ग्रसित थे, काफ़ी सारा उन्होंने इलाज कराया, लेकिन कहीं पर भी उन्हें संतुष्टि नहीं मिली। तब उन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लिया। और दोस्तों, ये चमत्कार है modern homeopathy super speciality concept treatment का कि जिन बीमारियों के बारे में ये बोला गया है कि आपको जीवन भर दवाई खानी है, जीवन भर आपको एल्ट्रॉक्सिन की निर्भरता है, थायराइड के लिए जीवन भर आपको Nephrotic Syndrome के लिए हमेशा मेंटेनेंस थेरेपी भी लेनी है और साथ में kidney failure के आगे जाकर चांस भी जो हो सकते हैं, जो डर दिमाग में था, और साथ में जो Dyslipidaemia है जिसके लिए जीवन भर एंटी लिपिड लोअरिंग एजेंट के लिए जो बताया गया है कि आपको खाना पड़ेगा, इस तरीके की किसी भी दवाइयों का सेवन उन्होंने नहीं किया। और दोस्तों आज भी केवल modern homeopathy treatment के बदौलत उनका जो PROTEINURIA जो कि एल्ब्यूमिन फोर प्लस तक जो यूरिन में जो बढ़ चुका था, जो जा रहा था बहुत तेजी से प्रोटीन का लॉस हो रहा था, जिसके कारण उन्हें काफी वीकनेस हो रही थी, सूजन आ रही थी, काफी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा था, पूरी तरीके से ट्रेस की अवस्था में बिल्कुल लगभग नील की अवस्था में पाया गया। उसके साथ उनका जो थायराइड लेवल जो काफी उच्च स्तर तक बढ़ चुका था, बिना किसी एल्ट्रॉक्सिन की दवा के केवल modern homeopathy super special concept treatment के बदौलत पूरी तरीके से नॉर्मल हुआ। साथ में उनका जो Dyslipidaemia जो एक तरीके से Triglyceride का लेवल जो एक हज़ार के ऊपर पहुंच चुका था, काफी क्रिटिकल स्टेज पे जा चुका था, वहां से भी पूरी तरीके से घटकर पूरी तरीके से सामान्य अवस्था में वापस आ गया। तो दोस्तों इसके साथ अगर हम बात करें तो उनका बॉडी रिस्पॉन्स भी एक्टिव हुआ, उनका खुद का जो इम्यूनिटी रिस्पॉन्स है वो भी पूरी तरीके से मेंटेन हुआ और आज भी वो बिना किसी दवाई के, बिना किसी सपोर्ट के अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। और निश्चित रूप से उनको जो modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा मिला, आज उन्होंने अपने बारे में बताया किस तरीके से उन्होंने अपने सामान्य लाइफ स्टाइल को मेंटेन करते हुए modern homeopathy से अपना आने वाला जो समय है पूरी तरीके से सुरक्षित भी किया है और एक तरीके से बिना किसी दवाई के डिपेंडेंसी के रहने के लिए भी वो सोच सकेंगे। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि अगर modern homeopathy से अगर हम Nephrotic Syndrome के बारे में बात करें तो ऐसे काफी सारे पेशेंट जिसमें हम Nephrotic Syndrome के बारे में हम समझना चाहें तो Nephrotic Syndrome एक ऐसी बीमारी जिसमें किडनी में जो ब्लड सप्लाई करने वाली कोशिकाएं होती है उनमें डैमेज की अवस्था के कारण उनका जो फिल्ट्रेशन है काफी हद तक प्रभावित होने लग जाता है और प्रोटीन का तेजी से लॉस होने लग जाता है, जिसको हम PROTEINURIA या माइक्रो एल्ब्यूमिनुरिया के नाम से जानते हैं। दोस्तों अगर ये प्रोटीन या माइक्रो एल्ब्यूमिन बहुत तेजी से लॉस होते हैं तो आपको बॉडी में बहुत ही ताकत की कमी का सामना करना पड़ सकता है, आपको कमजोरी का सामना करना पड़ता है, शरीर में काफी सूजन की अवस्था हो सकती है और इस तरीके से फिजिकल डेबिलिटी होती है। और आगे जाकर अगर ये प्रॉब्लम आगे बढ़ती है, लगातार अगर Nephrotic Syndrome लगातार बना रहे तो ये kidney failure का भी एक कारण बनता है। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसको ज्यादातर लोग यही समझते हैं कि इसका जीवन भर इलाज लेना पड़ेगा या फिर kidney failure से बचने के लिए या ट्रांसप्लांट या डायलिसिस की अवस्था ना आए, इसके लिए हमेशा दिमाग में एक व्यथा बनी रहती है जिसके लिए उन्हें ताउम्र इलाज के लिए निर्भर रहना पड़ता है। तो दोस्तों इसके एवज में अगर हम modern homeopathy treatment के बारे में बात करें तो चूंकि modern homeopathy एक फास्ट ट्रीटमेंट है, पहले दिन से आपके बॉडी रिस्पॉन्स के हिसाब से पैथोलॉजी क्राइटेरिया के आधार पर हम लोग आपकी बीमारी के पैथोलॉजी पर अटैक करते हैं, बिना परहेज का ट्रीटमेंट है, चूंकि इसमें कोई दवाई नहीं है जो केमिकल से बनती है, क्योंकि इसमें केमिकल लेस ट्रीटमेंट होता है तो आपको दूसरे प्रकार का डैमेज नहीं होता, केमिकल का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, आपको किडनी के ऊपर कोई नया दूसरा डैमेज नहीं होता। उसका फायदा ये मिलता है कि आप अपनी जो भी मेटाबॉलिज्म जो डिस्टर्ब हुआ है उसको आप रिकवर भी करते हो और किडनी की क्षमता जो भी खराब हो रही है या समय के साथ जो आगे प्रोग्रेसिव होकर कहीं ना कहीं नुकसान में आ सकती है, उसको भी आप पूरी तरीके से बचा पाते हैं। इस बात की पुष्टि आपके बॉडी रिस्पॉन्स में भी दिखता है और कहीं ना कहीं आपके रिपोर्ट्स में भी साबित होता है। जिस तरीके से मिस्टर सी एस सिंह साहब की काफी सारी रिपोर्ट्स को हम प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर अगर समझना चाहें तो लगभग सभी जगह उन्हें फायदा मिला। इस तरीके के Nephrotic Syndrome के और काफी सारे पेशेंट, चाहे वो मिस्टर रितेश जी की बात हो जो कि उज्जैन के रहने वाले हैं, उनका माइक्रो एल्ब्यूमिनूरिया जो कि 2800 के ऊपर तक चले गया था, उस लेवल से भी उन्होंने कंट्रोल कर केवल modern homeopathy super speciality concept treatment से पूरी तरीके से मेंटेन किया और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी रहे हैं बिना किसी डर के, बिना किसी तनाव के। तो दोस्तों, अगर हम हाइपोथायरॉयडिज्म की बात करें तो हाइपोथायरॉयडिज्म एक ऐसी बीमारी जिसमें मेटाबॉलिक सिंड्रोम होता है। हमारी जो थायराइड ग्लैंड है, अगर उसके डिसफंक्शन के कारण हमारा जो टीएसएच लेवल है वो तेजी से बढ़ने लग जाता है, बॉडी मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है और उसके कारण जीवन भर ताउम्र एल्ट्रॉक्सिन हार्मोन की ऊपरी सप्लाई की हमें आवश्यकता पड़ती है और वो जीवन भर जो तकलीफ देता है, जीवन भर जो लेने की प्रतिकूलता है, उससे बचने के लिए इन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लिया और दोस्तों आज भी वो बिना किसी एल्ट्रॉक्सिन के अपने थायराइड लेवल को मेंटेन कर पा रहे हैं और अपना बॉडी रिस्पॉन्स भी पूरी तरीके से स्वस्थ रख पा रहे हैं। ठीक उसी प्रकार उनकी जो Dyslipidaemia की जो बीमारी है जिसमें उनके ब्लड में तेजी से ट्राइग्लिसराइड का लेवल बहुत तेजी से बढ़ने लगा और इस Dyslipidaemia के कारण हो सकता है कि उनको कार्डियक कोई इशू भी आगे जाकर हो सकता था और ये प्लेग और ये ट्राइग्लिसराइड का जो प्लेग या थक्का है ये कहीं ना कहीं हो सकता है कि एथेरोस्क्लेरोसिस के रूप में हार्ट को भी नुकसान पहुंचा सकता है, हमारी जो धमनियां हैं उसको भी नुकसान पहुंचाता है। तो इसी तरीके की अवस्था के लिए चूंकि उन्हें modern homeopathy super speciality concept treatment से इस प्रकार की जो Dyslipidaemia का प्रॉब्लम था जिसमें उनका Dyslipidaemia ट्राइग्लिसराइड का लेवल 1000 से ऊपर जा चुका था, पूरी तरीके से मेंटेन करके नॉर्मल अवस्था में प्राप्त भी किया। तो दोस्तों ये कहानी है मिस्टर सी एस सिंह की, जिन्होंने केवल modern homeopathy से मल्टीपल प्रॉब्लम के लिए एक साथ प्राइमरी ट्रीटमेंट के रूप में modern homeopathy का उपयोग करके सेकेंडरी ट्रीटमेंट के रूप में उपयोग किया, क्योंकि उन्होंने पूर्व में काफी सारा एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिया हुआ था, उन्हें पता था कि इसका कोई इलाज नहीं है। आखिरी में उन्होंने सेकेंडरी ट्रीटमेंट के रूप में modern homeopathy का उपयोग किया और दोस्तों उन्होंने जो समय रहते modern homeopathy का जो चुनाव किया उसका फायदा उन्हें यह मिला कि आज वो पूरी तरीके से अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं और आगे भी बिना किसी थेरेपी की, बिना किसी दवाई के भी अपना जीवन जी सकेंगे। दोस्तों modern homeopathy का एक और फायदा हम बात करना चाहेंगे कि कॉस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट। अगर हम बात करें मिस्टर सी एस सिंह साहब की, तो चूंकि वो मल्टीपल प्रॉब्लम, एक तरफ से वो Nephrotic Syndrome PROTEINURIA से ग्रसित थे, दूसरी तरफ से वो Dyslipidaemia की बीमारी से ग्रसित थे, तीसरी तरफ से वो हाइपोथायरॉयडिज्म की बीमारी से ग्रसित थे, जिसमें उन्हें जीवन भर दवाई खाने की प्रतिकूलता बताई गई थी। तो निश्चित रूप से modern homeopathy treatment का फायदा यह मिला कि हमने ये 3 या 4 प्रकार की जितनी भी उनकी बीमारी है उसको मिलाकर एक ही किट में कंपाइल करके एक किट से उन्हें ट्रीटमेंट प्रदान किया। इसका फायदा यह मिलता है कि आपको 4 या 5 प्रकार के डॉक्टर्स के पास जाने की जो मजबूरी होती है, उनके अलग अलग प्रकार की दवाइयां खाने की जो प्रतिकूलता होती है, केमिकल साइड इफेक्ट से चांस होते हैं या जीवन भर दवाई खाने की प्रतिकूलता होती है, इससे भी हमने उन्हें पूरी तरीके से बचाया। और यही फायदा modern homeopathy का है कि कॉस्ट इफेक्टिव रूप में आप इसका फायदा लें और आपकी ज्यादा से ज्यादा समस्याओं का समाधान ऑल इन वन एक ही टेबल पर आप लेकर आप पूरी तरीके से स्वस्थ रहने की श्रेणी में आ सकते हैं। जिस तरीके से काफी सारे पेशेंट हो रहे हैं, चाहे वो मिस्टर सी एस सिंह की बात हो, चाहे वो मिसेस अनीता व्यवहार जी की बात हो, जिन्होंने काफी मल्टीपल प्रॉब्लम्स के लिए केवल modern homeopathy का एक साथ उपयोग करके काफी सारे डॉक्टर्स का विजिट बचाया, काफी सारे डॉक्टर्स की जो दवाई लेने की प्रतिकूलता है उससे पूरी तरीके से मुक्ति पाई और आज भी ये सभी पेशेंट कहीं ना कहीं दुनिया के सामने खड़े होकर अपने बारे में बता पा रहे हैं और निश्चित रूप से modern homeopathy का फायदा लेकर स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं और यही बदलाव उनके रिपोर्ट में भी साबित होता है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर हम modern homeopathy के बारे में बात करें तो kidney failure के काफी सारे पेशेंट जिनको हमने वेबसाइट पे, यूट्यूब पे, डॉक्यूमेंट्रीज पे उन पेशेंट्स के रिपोर्ट के आधार पर आप उनके बारे में समझ सकते हैं, उनके प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर, उनके लिखे हुए नाम और नंबर के आधार पर, उनके द्वारा दिए हुए शब्दों के आधार पर उनकी व्याख्या समझ सकते हैं कि kidney failure के लिए, nephrotic syndrome के लिए या किडनी से रिलेटेड कैसे भी प्रॉब्लम के लिए, चाहे वो स्टोन की प्रॉब्लम हो या इस तरीके से रिलेटेड किसी भी अन्य प्रकार की समस्या के लिए modern homeopathy आज के डेट में किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। उसका मुख्य कारण modern homeopathy से केमिकल लेस ट्रीटमेंट देना, बिना परहेज का फास्ट ट्रीटमेंट देना और सबसे अच्छी बात है कॉस्ट इफेक्टिव वे में आपके मेटाबॉलिज्म को पूरी तरीके से अंदर से भी रिकवर करना और आपके बॉडी रिस्पॉन्स को भी ऊपर से पूरी तरीके से मेंटेन करना। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि आप modern homeopathy का उपयोग ज्यादा से ज्यादा 300 प्रकार की कोई भी बीमारी जो हमारी वेबसाइट पर हमने जो बता रखी है और लगभग 3000 से ज्यादा पेशेंट जिन पेशेंट्स के बारे में आप जान सकते हैं, चाहे वो कैंसर के स्टेज 1 से स्टेज 4 तक के पेशेंट हो, kidney failure के चाहे स्टेज 1 से स्टेज 4 तक के पेशेंट्स हो, जिन्हें डायलिसिस या ट्रांसप्लांट के बारे में बताया गया है, जिन्हें डायलिसिस या ट्रांसप्लांट बचाना हो, उनके लिए काफी सारे पेशेंट्स के बारे में आप समझ सकते हैं। इस तरीके से काफी ऐसी बीमारियां जो लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है, चाहे वो blood pressure, diabetes, thyroid, cholesterol, इस तरीके की जिसमें जीवन भर दवाई लेने की प्रतिकूलता है, उसके बारे में काफी सारे पेशेंट्स के हम डॉक्यूमेंट्री बता चुके हैं। इस तरीके से ऐसे काफी सारे पेशेंट जो लाइफस्टाइल प्रॉब्लम के साथ कुछ ऑटोइम्यून बीमारियां जिसमें जीवन भर पेन किलर, स्टेरॉइड या इम्यूनोसप्रेसेंट खाने की मजबूरी होती है, उससे आप पूरी तरीके से अपने आप को बचा पाते हैं। और निश्चित रूप से जो बढ़े हुए जो फैक्टर हैं, चाहे वो R A factor, C R P, N T C C P, E S R या फिर जो आपके ए एन ए फैक्टर या H L A B twenty seven जैसे कुछ पॉजिटिव फैक्टर जो आपके ब्लड में पाए जाते हैं जिन्हें निगेटिव नहीं किया जा सकता, ऐसा बताया गया है ऑटोइम्यून बीमारियों के लिए, उसे भी modern homeopathy के उपयोग से जैसे काफी सारे पेशेंट ने निगेटिव किया है, हमें पूरा विश्वास है कि modern homeopathy इस तरीके के ट्रीटमेंट के लिए आपके लिए किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं होगी। अगर दोस्तों आपको लगता है कि इस तरीके के 3000 पेशेंट में से किसी भी एक पेशेंट के डेटा से आप किसी भी एक पेशेंट की सर्जरी बचा सकें, उनकी जो लाइफस्टाइल की प्रॉब्लम है उससे जीवन भर की दवाई खाने से मुक्ति दिला सकें, उनकी जो आने वाली जो ऑटोइम्यून बीमारी है उसमें किसी प्रकार की पेन किलर या स्टेरॉइड से आप उन्हें बचा सकें, या फिर जो किडनी या कैंसर के पेशेंट हैं उनको बड़ी सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, जो ट्रांसप्लांट की जो अवस्था आती है उससे आप बचा सकें। अगर इस तरीके के ऐसा किसी भी एक पेशेंट के डेटा से अगर आपको एक भी एग्जाम्पल क्रिएट होता है, उससे आपको प्रेरणा मिलती है, तो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपको अपील करूंगा कि आप modern homeopathy का उपयोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताएं। और अगर ये प्रारंभिक अवस्था में अगर इस ट्रीटमेंट का उपयोग लिया जाता है तो हमारा विश्वास ये है कि इसका फायदा आपको और तेजी से मिलता है और प्रारंभिक अवस्था में जितनी जल्दी अगर आप इसका उपयोग करेंगे आपका जो बॉडी मेटाबॉलिज्म है उतनी जल्दी रिकवर होगा और निश्चित रूप से उसका फायदा आपके बॉडी रिस्पॉन्स पे भी तुरंत दिखाई देने लगेगा और उसका फायदा ये मिलेगा कि आपको लंबे समय तक ट्रीटमेंट लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और निश्चित रूप से जिस तरीके से 3000 पेशेंट आज ठीक होकर कहीं ना कहीं अपने बारे में बता पा रहे हैं, हमारा पूरा विश्वास है कि आप भी उस श्रेणी में स्वस्थ रूप से आकर हमारे बारे में बता सकेंगे। तो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ कि अगर आपको लगता है कि किसी भी पेशेंट को हमसे कंसल्ट करना है तो इंदौर स्थित Arogya super speciality modern homeopathy clinic जो कि जंजीरवाला चौराहा न्यू पलासिया पे स्थित है, आकर वो हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन लेवे। अगर किसी कारण से वो हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है, कहीं दूर रहते हैं, तो हमें व्हाट्सएप या ईमेल के माध्यम से अपने रिपोर्ट से और डिटेल्स प्रेषित कर देवे और हम लोग आपके द्वारा जो बताए हुए डिटेल्स को वेरीफाई करके आपके द्वारा जो बताए हुए डिटेल्स हैं उसको समझकर आपसे बात करके आपके लिए जो modern homeopathy super speciality concept की जो कॉस्ट इफेक्टिव किट होगी उसको हम घर बैठे भी कुरियर के माध्यम से आपके दरवाजे तक पहुंचा सकेंगे। और पूरी उम्मीद है कि घर बैठे भी इस तरीके की दुर्गम से दुर्गम, जटिल से जटिल, क्रिटिकल से क्रिटिकल स्टेज की जो बीमारियां हैं उस पर भी आपको मदद करके एक कदम modern homeopathy से फायदा देकर जरूर दुनिया के सामने कहीं ना कहीं साबित कर सकेंगे और पूरा विश्वास है कि आपकी पूरी तरीके से स्वस्थ रहने में मदद कर सकेंगे। तो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ कि आप ज्यादा से ज्यादा modern homeopathy का उपयोग लें, जिस तरीके से मिस्टर सी एस सिंह आज इतने ओल्ड एज में भी केवल modern homeopathy के बदौलत अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। काफी अच्छा उन्होंने अपना अनुभव हमें शेयर भी किया। हम पूरी उम्मीद करते हैं कि ऐसा फायदा आपको भी मिले, आप स्वयं भी स्वस्थ रहें, दूसरों को स्वस्थ रहने के लिए प्रेरित करें। मैं Dr. Arpit Chopra Jain, Arogya super speciality modern homeopathy clinic. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे Dr. Arpit Chopra Jain, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयाँ हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरलिपिडीमिया और PROTEINURIA जैसी गंभीर बीमारियों पर भी अपना असर दिखाती है और इन बीमारियों को जड़ से खत्म करने में कारगर सिद्ध हुई हैं। तो दोस्तों, ये तो थी चंद्रेश्वर सिंह जी की modern homeopathy दवाइयों की मदद से मल्टीपल डिजीज पर जीत की एक सक्सेस स्टोरी। इसी तरह आप भी Dr. Arpit Chopra Jain की कंप्लीट, फास्ट, इजी, सेफ और cost effective super speciality modern homeopathy दवाइयों को प्राथमिक चिकित्सा के रूप में अपनाएं। और अगर आप मानते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से किसी की जान बचाई जा सकती है या मदद की जा सकती है तो इसे लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Arogya modern homeopathy. Thank you and take care.